नमस्कार दोस्तों, देशकाल में आपका स्वागत है। मैं हूं मुकेश कुमार। दोस्तों, आज मैं आपको एक थोड़ी सी गंभीर किस्म की एक कविता सुनाने जा रहा हूं। ये कविता दरअसल देश में जो हालात हैं और जो हालात बनते जा रहे हैं उनके बहुत सारे चित्र इसमें आपको देखने को मिलेंगे। एक तरह का कोल, एक तरह का कोलाज है ये कविता। उम्मीद है आपको पसंद आएगी। तो कविता का शीर्षक है ऑपरेशन देशभक्त। अदालत की दहलीज पर पड़ा ताज़ा गरम खून, अदालत की दहलीज पर पड़ा ताज़ा गरम खून उस शख्स का है जिसे धारवाड़, पुणे, कोल्हापुर या बेंगलुरु में दिन दहाड़े गोली मार दी गई। अदालत की दहलीज पर पड़ा ताज़ा खून उस शख्स का है जिसे धारवाड़, पुणे, कोल्हापुर या बेंगलुरु में दिन दहाड़े गोली मार दी गई। कहीं एक शख्स का एनकाउंटर हो गया है, कहीं एक शख्स का एनकाउंटर हो गया है, उसके पास से मिले हैं अस्त व्यस्त लिखाई में कुछ नोट्स, फैज़ की शायरी, चेगवेरा की तस्वीर और कबीर के निर्गुण भजनों का कैसेट कुमार गंधर्व की आवाज़ में। पुलिस का कहना है वो शख्स माओवादी है। एक आदिवासी औरत ने बताया है देश की सबसे बड़ी अदालत को। एक आदिवासी औरत ने बताया है देश की सबसे बड़ी अदालत को कि उसके साथ सामूहिक बलात्कार हुआ है Bastar के एक थाने में। मार दिया जाएगा उसे नक्सली बताकर, इसलिए उसे बचाया जाए माई बाप। एक अफसर की उतरवा ली गई है वर्दी, एक अफसर की उतरवा ली गई है वर्दी सच बोलने के जुर्म में। दूसरी तैयारी कर रहा है खुदकशी की, दूसरा तैयारी कर रहा है खुदकशी की, जारी कर दिया गया है उसका एक फर्जी वीडियो। कुछ और को फंसाने की की जा रही हैं साजिशें। एक जुझारू कार्यकर्ता के घर पर मारे गए हैं छापे, एक जुझारू कार्यकर्ता के घर पर मारे गए हैं छापे, बरामद किए गए हैं कथित रूप से आपत्तिजनक दस्तावेज, बरामद किए गए हैं कथित रूप से आपत्तिजनक दस्तावेज। उसे जेल में ठूसने की तैयारी की जा रही है, मगर वो अभी भी कहे जा रही है, मगर वो अभी भी कही जा रही है कि लड़ती रहेगी दंगा पीड़ितों की लड़ाई। एक और को रोक दिया गया है बोलने से, एक और को रोक दिया गया है बोलने से। वो बताने जा रही थी कुछ कड़वी सच्चाइयाँ दुनिया को। उस पर अब देशद्रोह का मुकदमा चलाया जाएगा।
एक अपाहिज प्रोफेसर को महीनों जेल में रखने के बाद अदालत के दखल से छोड़ा गया है। एक अपाहिज प्रोफेसर को महीनों जेल में रखने के बाद अदालत के दखल से छोड़ा गया है। वो खतरा है देश और समाज के लिए, ऐसा कहा गया है आरोप पत्र में। एक काले कानून के खिलाफ वर्षों से अनशन कर रही औरत के गले में जबरन ठूंस दिया गया आहार। एक काले कानून के खिलाफ वर्षों से अनशन कर रही औरत के गले में जबरन ठूंस दिया गया आहार, ताकि जिंदा रहे वो, ताकि जिंदा रहे वो और लोकतंत्र ना हो शर्मसार। जिसने जय श्री राम का नारा नहीं लगाया, जिसने जय श्री राम का नारा नहीं लगाया, जिसने दूसरे धर्म या जाति में शादी कर ली, जिसने सेना की ओर उंगली उठा दी, जिसने दलित आदिवासियों की पैरवी कर दी, जिसने सत्ताधारियों की पोल खोल दी, कोई असुविधाजनक बात बोल दी, सब के सब अवांछित हैं इस देश में। इसे फिर से सुन लें। जिसने जय श्री राम का नारा नहीं लगाया, जिसने दूसरे धर्म या जाति में शादी कर ली, जिसने सेना की ओर उंगली उठा दी, जिसने दलित आदिवासियों की पैरवी कर दी, जिसने सत्ताधारियों की पोल खोल दी, कोई असुविधाजनक बात बोल दी, सब के सब अवांछित हैं इस देश में। हिट लिस्ट बन चुकी है, हिट लिस्ट बन चुकी है। दरवाज़ों पर क्रॉस के निशान बनाए जा रहे हैं, दरवाज़ों पर क्रॉस के निशान बनाए जा रहे हैं। कोई नहीं बचेगा उनके खूनी पंजों से, कोई नहीं बचेगा अब उनके खूनी पंजों से। बस अब सब करें अपनी बारी का इंतज़ार, या ढूंढ लें तुरंत कोई द्वार, कोई विश्वसनीय पहरेदार, या ढूंढ लें तुरंत कोई द्वार, कोई विश्वसनीय पहरेदार। उम्मीद है आपको ये कविता अच्छी लगी होगी, और अगर अच्छी लगी है तो जाहिर है मेरी गुजारिश होगी कि आप इसे अपने मित्रों परिचितों के साथ भी बांटिए, साझा कीजिए, इसका आनंद लीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए भी कहिए। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, धन्यवाद, नमस्कार।